Hello friends, welcome back to my YouTube channel Unnati in Zoology. So today in this video tutorial I will be describing about the chapter 16 of NCERT book class 11th biology. तो NCERT book में से जो चैप्टर 16 है class-11 में से, जिसका नाम है digestion एंड absorption, वो मैं आज आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। जो चैप्टर का नाम है ह्यूमन digestivesystem. देखिए, तो यहाँ पर मैं आपको सेल्फ मेड नोट्स देने वाली हूँ और विथ डिस्क्रिप्शन। तो let's start the video और शुरू करते हैं इस वीडियो। देखिए, ह्यूमन digestivesystem, जैसे कि आप सबको पता है digestion की डेफिनेशन क्या होती है, digestion क्या होता है। It is the process of conversion of complex food into simple absorbable food, that is called digestion. यानी कि digestion क्या होता है? digestion वो प्रोसेस होता है जिसमें हम कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपल फूड में कन्वर्ट करते हैं ताकि हमारी बॉडी उसको यूज़ कर सके। देखिए, हम खाना खाते हैं, उस खाने का कोई ना कोई हमारी बॉडी में यूज़ है, तो उस खाने को जो हम कॉम्प्लेक्स रूप में खाते हैं, उन कॉम्प्लेक्स फॉर्म्स को सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करना ताकि वो फूड जो है वो हमारी बॉडी को यूज़ आने का काम कर सके या फिर बॉडी में एनर्जी बनाने का काम कर सके। तो ये जो सारा काम है, खाना खाना, खाने का पचना और कैसे वो पच के हमारी बॉडी के सेल्स तक जाएगा, उनको एनर्जी का यूज़ करवाएगा, यूटिलाइज करवाएगा, ये सारा प्रोसेस कहलाता है digestion. ठीक है। This system involve in this is called digestive system. हमारी बॉडी का वो सिस्टम जो digestion में इन्वॉल्व होता है स्पेशली उसे digestivesystem कहते हैं। ठीक है, बहुत ही simple and sweet easy language में लिखे हुए आपके नोट्स हैं। देखिए, अब देखिए digestivesystem actually में होता क्या है। ये हमारी बॉडी का वो सिस्टम होता है जो फूड को, कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपल फूड में करने का काम करता है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, digestivesystem जो है वो दो चीज़ों से, दो कंपार्टमेंट्स से मिलकर बना होता है या फिर दो कंपोनेंट्स से मिलकर बने होता है। The first one is alimentary canal and the second one is accessory glands. Accessory glands को हम क्या कहते हैं? एक्सेसरी ग्लैंड्स को एसोसिएटेड ग्लैंड्स भी कहा जाता है। ठीक है, तो ये जो पार्ट्स हैं ये हम पढ़ने वाले हैं। देखिए, alimentarycanal, सबसे पहले बात करते हैं alimentarycanal के बारे में। बॉडी जो है कंसिस्ट करती है alimentarycanal में that starts from mouth to anus. यानी alimentarycanal में हमारे पास फूड का जो पूरा सिस्टम है, जहाँ पे हमारी पहली ओपनिंग माउथ से लेकर लास्ट ओपनिंग एनस तक का सारा जो बॉडी के पार्ट्स हैं वो आते हैं इस alimentarycanal के अंदर। ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया अभी digestivesystem के अंदर alimentarycanal और एक्सेसरी ग्लैंड्स होते हैं। पहला अपन बात करते हैं alimentarycanal के बारे में। alimentarycanal में पार्ट्स देखिए, कौन सा पार्ट होता है। सबसे पहले है माउथ।
माउथ को एंटीरियर ओपनिंग भी कहा जाता है और इस एंटीरियर ओपनिंग के अंदर दो चीज़ें होती हैं, टंग एंड टीथ, है ना। टंग टेस्ट के लिए होती है, टेस्ट बड्स में होते हैं, टेस्ट ऑफ the food बताती है, एंड टीथ क्या करते हैं, च्यूइंग ऑफ the food करते हैं, है ना। टंग स्वॉलोइंग में भी हेल्प करती है एंड टीथ जो है वो ग्राइंडिंग ऑफ the food में हेल्प करते हैं, ताकि उस कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपल फूड में कन्वर्ट किया जा सके। तो ये माउथ हो गया, जिसे एंटीरियर ओपनिंग भी कहा जाता है। इसके अंदर दो चीज़ें होती है, टीथ एंड टंग, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद माउथ के बाद आएगा second part, buccal cavity. Buccal cavity यानी कि अपना अंदर का मुंह, माउथ मतलब लिप्स वाला पार्ट, बाहर का पार्ट, है ना। उसके अंदर जो जगह होती है उसे कहते हैं बकल कैविटी। इस बकल कैविटी के बाद बकल कैविटी के अंदर का जो साइड है उसे कहते हैं फेरिंग्स एंड लैरिंग्स, ठीक है। बकल कैविटी आपका गले वाला हिस्सा है, गले के जस्ट थोड़ा सा ऊपर वाला हिस्सा है। तो ये फेरिंग्स एंड लैरिंग्स दो हिस्सों से मिलके बना है बकल कैविटी भी। देखिए फेरिंग्स को कहते हैं फूड पाइप एंड लैरिंग्स को कहते हैं साउंड बॉक्स या फिर साउंड पाइप। देखिए फेरिंग्स क्या करती है, फूड को पैसेज करती है स्टोमक में, और लैरिंग्स क्या करती है, लैरिंग्स करती है साउंड को कैच करने का काम या फिर साउंड को प्रोड्यूस करने का काम। तो larynx is your voice box. इस लैरिंग्स को क्या कहते हैं, इस लैरिंग्स को वॉइस बॉक्स भी कहा जाता है, ठीक है। इस लैरिंग्स को वॉइस बॉक्स भी कहा जाता है, आपको याद रखना है। ये हो गया बकल कैविटी। उसके बाद आते हैं इसोफेगस पर। Oesophagus is called the food pipe. ये वो है जो माउथ को और स्टोमक को कनेक्ट करती है, जोड़ती है, इसीलिए इसे फूड पाइप कहते हैं, इसोफेगस कहते हैं, जो आपके गले से आपके चेस्ट एरिया से होते हुए नीचे स्टोमक में आती है, ठीक है। तो ये अपना आ गया स्टोमक। नेक्स्ट स्टोमक में देखिए तीन हिस्से होते हैं, fundus, cardiac and pyloric. Stomach का जो ऊपर का भाग है, शुरुआती भाग है, जो उभरा हुआ सूजा हुआ होता है वो फंडस कहलाता है। फिर कार्डिक बीच का भाग जो बड़ा सारा होता है, एंड उसके बाद होता है आपका पाइलोरिक, जो क्या करता है, फूड को स्मॉल इंटेस्टाइन में पैसेज करने का काम करता है। इसके बाद देखिए स्मॉल इंटेस्टाइन, इसके बाद देखिए स्मॉल इंटेस्टाइन है। स्मॉल इंटेस्टाइन में भी तीन भाग होते हैं, डुडोनम, जिजोनम एंड इलियम, है ना। तो डुडोनम पहला पार्ट है, जिजोनम मोस्ट कॉइल्ड जो है ज़्यादा कॉइल्ड होता है, और इलियम लास्ट पार्ट होता है। इसके बाद आता है लार्ज इंटेस्टाइन। लार्ज इंटेस्टाइन भी तीन पार्ट से मिलकर बना है, जिन्हें कहते हैं caecum, colon and rectum. Caecum, colon and rectum. इसके बाद देखिए स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद आता है रेक्टम, एंड रेक्टम के बाद फाइनल एनस, और एनस होता है अपना एक्सटीरियर ओपनिंग। जैसे माउथ अपना एंटीरियर ओपनिंग था, वैसे ही एनस अपना क्या होता है, एक्सटीरियर ओपनिंग होता है। क्या होता है, एक्सटीरियर ओपनिंग होता है, ठीक है। एक बार फिर से इस पेज का मैं आपको रिव्यू दे देती हूँ।
हमने यहाँ पे बात की digestion की डेफिनेशन के बारे में, फिर हमने देखा digestivesystem के दो पार्ट्स के बारे में, alimentary canal and accessory glands. उसके बाद हमने parts of alimentrycanal के नाम देखे जो कि थे mouth, buccal cavity, oesophagus, stomach, small intestine, large intestine, rectum and anus. इसके बाद आइए इनको अपन अब डीपली पढ़ते हैं। अब इन्हीं को अपन क्या करेंगे, डीपली पढ़ने वाले आगे। सो वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए और देखिए, ये देखिए। तो आइए अभी हम क्या करेंगे, वही जो अभी अपन ने पढ़ा है उसको अपन डीपली करेंगे। अभी तो अपन ने शॉर्ट पढ़ा था, है ना, अभी अपन इनको ब्रीफली एक्सप्लेन करेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं alimentarycanal के पार्ट्स के बारे में, जो सबसे पहला था माउथ। तो देखिए mouth helps in taking in food. Mouth क्या करता है, फूड को अंदर लेने का काम करता है। In mouth tongue and teeth are present. Mouth में टंग होती है और टीथ होती है, हमें सबको पता है। टंग के अंदर क्या होते हैं, टेस्ट ग्लैंड्स होते हैं। It helps in tasting the food. Food को टेस्ट पता करने के लिए यहाँ पर टेस्ट बड्स होते हैं, है ना, टेस्ट बड्स होते हैं, वो फूड को टेस्ट करने का काम करते हैं, पता करते हैं। उसके बाद आते हैं teeth, that helps to masticate the food. Masticate मतलब ग्राइंड, टूटना, फूड को तोड़ने का काम करते हैं अपने teeth. Attached with jaw bone called the thecodont. Teeth जो होते हैं वो कहाँ जुड़े होते हैं, मसूड़ों में, इन्हें जॉ बोन कहते हैं ना। तो ये जो आपकी जॉ बोन है इसे कहते हैं थीकोडेंट, ठीक है, इसे कहते हैं thecodont. Mammals have two types of teeth. अब क्योंकि हम मैमल्स, हम ह्यूमन के बारे में बात कर रहे हैं, ह्यूमन digestivesystem पढ़ रहे हैं, इसीलिए मैमल्स में टू टाइप के टीथ होते हैं। पहला है टेम्पोररी टीथ, दूसरा है परमानेंट टीथ। टेम्पोररी टीथ जो होते हैं उन्हें मिल्क टीथ भी कहते हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं, दूध के दांत। आपने सुना होगा ना नाम बचपन में, दूध के दांत होते हैं, छोटे बच्चों के दूध के दांत होते हैं, जो क्या 5 साल के बाद टूटते हैं और फिर उनके बाद में टूटने के बाद परमानेंट टीथ आते हैं। यानी कि वो टीथ जो बर्थ से लेकर 5 ईयर्स तक हमारे अंदर होते हैं, बर्थ से लेकर मतलब आफ्टर बर्थ हमारे अंदर बनते हैं और टूटते हैं, मेन is टूटते हैं, वो दांत परमानेंट नहीं रहते हैं ना, आने के बाद टूटते हैं, टूटने के बाद फिर से नए आते हैं, तो टूटते हैं इसलिए वो दांत टेम्पररी हैं और कच्चे दांत होते हैं इसलिए इन्हें मिल्क टीथ कहते हैं, दूध के दांत कहते हैं। इसके बाद आता है परमानेंट टीथ। ये दांत टूटने के बाद जो फाइनल टीथ आएंगे, जो लाइफ टाइम हमारा साथ देंगे, है ना, ओल्ड एज तक हमारा साथ देंगे, वो आपके परमानेंट टीथ होते हैं, जिन्हें अडल्ट टीथ भी कहा जाता है। तो ये मैमल्स के अंदर टीथ के बारे में आपको जानना जरूरी था कि दो प्रकार के टीथ होते हैं। इसके बाद टीथ जो होते हैं मैमल्स में टाइप्स होते हैं, टाइप्स मतलब अलग अलग प्रकार के होते हैं, सब teeth same shape and size के नहीं होते हैं। तो ये जो मैमल्स होते हैं वो typesofteeth रखते हैं ना, इसीलिए इसे कहते हैं डाइफोडेंट। क्या कहते हैं, डाइफोडेंट, ठीक है। देखो डाइफोडेंट किसे कहते हैं, ये जो दो प्रकार के टीथ होते हैं ना इसके अंदर, ह्यूमंस में या फिर मैमल्स के अंदर, सभी मैमल्स में होते हैं ये दो टाइप के जो टीथ होते हैं ना, temporary and permanent. Di, di मतलब दो, तो डाइफोडेंट यहाँ पे होता है। Adults have 32 teeth. Adult में कितने होते हैं, 32 टीथ होते हैं, जिसका अपना फॉर्मूला क्या होता है, 2123। आपको याद रखना है, ह्यूमंस का फॉर्मूला होता है 2123 अपॉन 2123, ठीक है। और टीथ के नाम क्या, typesofteeth का नाम क्या है, incisor, canine, premolar and molar, ये अपने नाम है। इंसीजर्स आई से लिखते हैं, कनाइन सी से लिखते हैं, प्रीमोलर्स PM and M molar. देखिए 2 1 2 3 ऐसे कैसे, ये आपको कैसे करना है, ये आपके जो टीथ हैं, जैसे आपका माउथ हो गया, इस माउथ पार्ट को आप क्या करेंगे, टीथ को आप बांट लेंगे, है ना। तो मैं क्या कर रही हूँ, माउथ को सेंटर से, देखिए ये माउथ पार्ट को अपन, देखिए जैसे मैं रफली ड्रॉ कर रही हूँ, ये माउथ पार्ट को सेंटर से लेंगे अपन, यहाँ पे अपन 2 1 2 3 3 करेंगे, मतलब कि आपका जो माउथ है उसको आधा इधर और आधा इधर लेंगे, है ना। नाक की लाइन, आपकी जो नोज लाइन है, अब देखिए नोज लाइन से दोनों साइड में माउथ को लेना है, तो 2 साइड 2 टीथ होंगे आपके। ये जो पहले दो दांत होंगे इंसीजर हैं, कौन से हैं, इंसीजर, दो होते हैं ये नंबर में, ठीक है, दो। फिर आता है एक कनाइन, जो शार्प एज का है ना आपका दांत, वो है इंसीजर के बाद ये कनाइन हो गया सी। उसके बाद अगेन 2 टीथ, दो टीथ होते हैं आपके जो प्री मोलर कहलाते हैं। ये क्या हैं, ये हैं आपके, ये तो कनाइन हो गया आपका जो कि एक है, है ना, और ये हो गया आपका प्री मोलर जो कि अगेन दो होते हैं। और प्री मोलर के बाद 3 मोलर होते हैं जो जाड़ कहलाती है ना अपनी 3, तो ये अपने यहाँ पे ऐसे 3 मोलर होते हैं, ये देखिए। तो 8 हो गए यहाँ पर, देखो 2 + 1 3, 3 + 2 5, 5 + 3 8, तो 8 8 तो ये हो गए और 8 ये हो गए, यानी कि 8 तो आधे माउथ में है और 8 ही सेम यहाँ है, और ऐसे ही 8 यहाँ है और 8 यहाँ है, है ना, यानी कि नीचे 16 दांत है और ऊपर 16 दांत है, करके हो गए 32 दांत। तो इस प्रकार से हमारे अंदर ये पूरे टीथ होते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए बकल कैविटी, बकल कैविटी देखिए, बकल कैविटी क्या होती है, अपना माउथ के बाद मैंने बताया आपको जो गले वाला हिस्सा होता है उसे बकल कैविटी कहते हैं, जो ओरल हिस्सा कहलाता है, ठीक है। तो also known as oral cavity, क्योंकि ये बकल कैविटी है इसे ओरल कैविटी भी कहा जाता है। इसके बाद ओपन्स इनटू फेरिंग्स, ये खुलती कहाँ है, गले के पीछे के साइड, और गले के पीछे के साइड कहते हैं फेरिंग्स। फेरिंग्स क्या है देखिए, pharynx is the link between mouth and oesophagus. ऊपर माउथ है, नीचे इसोफेगस है, बीच में कौन है, फेरिंग्स। तो फेरिंग्स हो गया दोनों का कनेक्शन, ठीक है। इस फेरिंग्स को अपन ने अभी अभी क्या कहा था, पीछे फूड पाइप भी कहा था। तो फेरिंग्स अपनी फूड पाइप होती है जो फूड को पैसेज करने का काम करती है। इसके बाद आता है लैरिंग्स। लैरिंग्स क्या है, it is also known as a sound box. Larynx होता है साउंड बॉक्स, जो साउंड को प्रोड्यूस करने का काम करता है। आप अपने गले में हाथ रख के देखिए, जहाँ आपकी आवाज़ निकलती है और जहाँ आवाज़ निकलती है वहाँ पे वाइब्रेशंस हो रहे हैं, वहाँ से वो अपना गला हिल रहा है। तो जो बॉक्स अपने जो गले का जो हिस्सा है ना, जो हड्डी यहाँ पे जो गले के पास में है, जो इसके पीछे पार्ट है मांस का बना हुआ, मसल्स का बना हुआ, उसे कहते हैं लैरिंग्स। इसी से साउंड निकलती है, इसे कहते हैं वॉइस बॉक्स। क्या कहते हैं, voice box. It helps in producing sound, ये साउंड को बनाने में हेल्प करता है, इसलिए इसका नाम है साउंड बॉक्स, ठीक है। तो बकल कैविटी में अपन ने फेरिंग्स एंड लैरिंग्स देखा। इसके बाद आते हैं इसोफेगस में। तो oesophagus is the food pipe. Oesophagus क्या होती है, फूड पाइप होती है। देखो फेरिंग्स क्या होता है, फेरिंग्स अपनी फूड पाइप ही होती है, लेकिन फेरिंग्स शुरुआत होती है फूड पाइप की, है ना, जहाँ से फूड एंटर करेगा, इसीलिए तो वो है फेरिंग्स। उसके बाद इसोफेगस, इसे फूड पाइप भी कहते हैं। It is covered by a epiglottis. Epiglottis मतलब कि ढक्कन, ढक्कन मतलब कि cap. Epiglottis is the covering of oesophagus. देखो बकल कैविटी में फेरिंग्स भी था, लैरिंग्स भी था, है ना। नाक से जो हवा आएगी, खाना तो क्या, बट नाक से जो आप दवाई वगैरह डालते हैं वो भी आपने देखा होगा गले में ही आती हैं। तो नाक से जो भी पैसेज आएगा वो लैरिंग्स से होते हुए आएगा, मुंह से जो आएगा गले में जाएगा वो फेरिंग्स से होते हुए आएगा। तो लैरिंग्स और फेरिंग्स देखिए, आप सांस लेते हैं वो भी आपके अंदर जाती है ना, लंग्स में जाती है, और फेरिंग्स से फूड जाता है। तो देखिए इसोफेगस के पास एक एपिग्लॉटिस नाम का ढक्कन होता है, कैप होता है। जब हम फूड को इंगल्फ करते हैं, खाने को निगलते हैं, तो अपना लैरिंग्स बंद हो जाता है, और लैरिंग्स जब खुला रहता है तो फेरिंग्स बंद हो जाता है। इसी प्रकार से तो एपिग्लॉटिस जो है ये एंट्री ऑफ फूड को फूड पाइप में प्रिवेंट मतलब रखता है फूड पाइप के अंदर तो, और क्या करता है, लैरिंग्स में होने से बचाता है फूड पाइप में फूड की एंट्री, ठीक है। तो ये था अपना इसोफेगस। इसके बाद देखिए इसोफेगस के ही बारे में बात कर रहे हैं अपन। It is thin and long tube like structure. Oesophagus होती है पतली होती है और लंबी सी ट्यूब जैसी स्ट्रक्चर होती है। It joins mouth with stomach. ये क्या करती है इसोफेगस, ऊपर तो माउथ है, नीचे स्टोमक है, उन दोनों को ज्वाइन करने का काम करती है। अब आ जाता है अपना नेक्स्ट पार्ट स्टोमक। स्टोमक क्या है, मस्कुलर ऑर्गन, मतलब मांस से बना हुआ है। It is J shaped. बेटा ये जे लिखा हुआ है, ठीक है ना, आपको ध्यान देना है, ये जे लिखा हुआ है। It is J shaped. यहाँ पे अगेन लिख देती हूँ मैं, ये जे शेप्ड होता है। कैसा होता है ये, जे शेप्ड होता है, है ना। देखिए आपको दिख रहा होगा यहाँ से ऐसे ये जे शेप का होता है। तो it is J shape guarded by sphincter. यहाँ पे ये जो आपका स्टोमक है, स्टोमक जैसे ही शुरू होता है वहाँ पे एक ढक्कन लगा होता है, स्फिंक्टर लगा होता है, उसे कहते हैं, उस स्फिंक्टर को उसे कहते हैं स्फिंक्टर, जिसका नाम है gastro oesophageal sphincter. Gastro oesophageal sphincter कहते हैं, ठीक है। गैस्ट्रो मतलब स्टोमक का पार्ट, इसोफेगल मतलब इसोफेगस का पार्ट, दोनों से मिलकर बनता है एक ढक्कन, उसे कहते हैं gastro oesophageal stomach. It has three parts. अब हमने पीछे ही बात की थी, स्टोमक के तीन भाग होते हैं, कार्डियक, फंडस एंड पाइलोरिक। ये देखिए, ये जो ऊपर का भाग है ये फंडस होता है, बीच का जो मेन भाग है जो मस्कुलर है और बड़ा सारा है इसे कहते हैं कार्डियक, इसे बॉडी भी कहते हैं। एंड जो लास्ट का पार्ट है ये अपना कहलाता है पाइलोरिक। क्या कहलाता है, पाइलोरिक। इसके बाद देखिए सुपेरियर पोर्शन ऑफ डुओडेनम, यानी कि इसके बाद का जो अपना पोर्शन है डुओडेनम का वो क्या कहलाता है, सुपेरियर पोर्शन ऑफ डुओडेनम। ये अगला मतलब यहाँ से अपना स्मॉल इंटेस्टाइन शुरू हो जाएगा, ठीक है। अब आता है next functions of stomach. It helps in the digestion, grinding of food into small intestine. यानी कि जो स्टोमक है वो क्या करता है, फूड को, खाने को बिल्कुल से पतले पतले या फिर आप कह सकते हो माइनर पार्ट्स में तोड़ देता है। जैसे मिक्सी काम करती है ना, वैसे सेम स्टोमक काम करता है। स्टोमक खाने को most of the part grind करता है, यानी कि स्टोमक सारा का सारा फूड को ग्रिंडिंग का काम कर देता है, ठीक है। और क्या करता है, ग्रिंड करने के उसे स्मॉल इंटेस्टाइन में भेजता है।
इसके बाद अगला पार्ट आता है small intestine. It is a long cylindrical tube. Intestine है, small intestine है, तो long cylindrical है।
Yo yo
Longest part of alimentary canal, ये क्या है? ये alimentarycanal का सबसे लॉन्गेस्ट पार्ट होता है, सबसे लंबा पार्ट होता है। इसके भी तीन पार्ट होते हैं, duodenum, jejunum and ileum. It is also guarded by sphincter. यहाँ पर जो स्फिंक्टर लगा होता है स्मॉल इंटेस्टाइन के पास उसे कहते हैं पाइलोरिक स्फिंक्टर, ठीक है। और जो पूरा का पूरा ट्यूब है ये सी शेप की होती है। सी मतलब मोस्ट ऑफ इसका आकार सी शेप का होता है। अब आगे देखिए फंक्शंस ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन, कि स्मॉल इंटेस्टाइन के काम क्या क्या हैं। तो देखिए it helps in absorption of food. सबसे पहले ये फूड को एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है। खाना सारा डाइजेस्ट कहाँ होता है? स्टमक में होता है, ध्यान रखिएगा। और स्मॉल इंटेस्टाइन उसको एब्जॉर्ब करने का काम करता है, यानी कि उसे ब्लड में मिक्स करने का काम करता है, इसी को कहते हैं absorption. Walls of small intestine has numerous finger like projections known as villi. Villi increase the surface area for absorption. अब देखिए हम जब स्मॉल इंटेस्टाइन के इंटरनल स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो अपने को दिखता है कि स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर क्या होती हैं, छोटी छोटी फिंगर लाइक, ऐसे छोटी छोटी फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होती हैं, और ये प्रोजेक्शंस क्या कहलाती हैं, विलाई कहलाती है। इन्हें माइक्रोविलाई भी कहते हैं। तो ये विलाई जो होती हैं छोटी होती हैं इसलिए microvilli कहते हैं।
light
ये विलाई क्या करती हैं, Absorption का इंक्रीज करती है सरफेस एरिया, मतलब ज़्यादा absorption हो ये चीज़ का ध्यान रखती है।
light.
Villi has brush border appearance, इनके पास क्या होता है, ब्रश बॉर्डर लाइक अपीयरेंस होता है, ठीक है। चलिए अगला देखिए लार्ज इंटेस्टाइन, ये लास्ट पार्ट है अपना, ठीक है। This is the last part of alimentary canal. जैसे मैंने अभी बताया आपको alimentarycanal का लास्ट लास्ट भाग होता है लार्ज इंटेस्टाइन। इसके भी तीन पार्ट हैं, सिकम, फिर कोलोन एंड रेक्टम, ठीक है। अभी सिकम जो है वहीं पर अपना वेरिमीफॉर्म अपेंडिक्स जो होती है वो प्रेजेंट होती है। इसके बाद देखिए सिकम हो गया, कोलोन हो गया, रेक्टम हो गया, ये तीन भाग हैं। लार्ज इंटेस्टाइन भी कॉइल्ड होता है, लेकिन ये स्मॉल इंटेस्टाइन से कम कॉइल्ड होता है और छोटा पार्ट होता है। स्मॉल इंटेस्टाइन बड़ा पार्ट था, ठीक है। It is a long and thick tube, याद रखिएगा ये थिनर ट्यूब थी और ये थिकर ट्यूब है, ठीक है। Ends into rectum and opens outside through anus. Caecum इसका मेन पार्ट है, ज़्यादा पार्ट कहलाता है सिकम, और इसके बाद आता है एनस। बाद स्मॉल इंटेस्टाइन में बात हो गई थी लार्ज इंटेस्टाइन के बारे में अपन क्या बोल रहे थे कि इसमें तीन पार्ट होते हैं, caecum, colon and rectum. Colon जो है वो बीच का पार्ट होता है, रेक्टम लास्ट का पार्ट होता है, और रेक्टम के बाद जस्ट ऊपर क्या ओपनिंग होती है एक्सटर्नल, जिसे कहते हैं एनस, ठीक है। यहाँ पे ये एनस की स्पेलिंग गलत लिखी हुई है आपकी, ये ANUS होती है, ओके। इसके बाद आता है फंक्शंस ऑफ लार्ज इंटेस्टाइन कि क्या इसके काम है। देखिए accumulation, storage of undigested food in rectum.
खाने का जो भी पार्ट अनडाइजेस्टेड रहा है, जो पचा नहीं है, उसको स्टोर करके रखना इस लार्ज इंटेस्टाइन का काम होता है। और ये बचे हुए खाने को हमारी बॉडी से बाहर एक्सक्रीट करता है, जिसे एक्सक्रीटा अपन कहते हैं, ठीक है। एनएस अपना क्या है, एक्सटर्नल ओपनिंग है। फंक्शन क्या है, अनडाइजेस्टेड फूड को बाहर निकालने का काम है इसका, ठीक है। इसके बाद हिस्टोलॉजी। हिस्टोलॉजी की बात अपन अपने अगले वीडियो में करेंगे, नेक्स्ट पार्ट 2 वीडियो में इसके अपन हिस्टोलॉजी की बात करेंगे और आगे के नोट्स मैं आपको नेक्स्ट वीडियो अपकमिंग में समझाने वाली हूँ। तो thank you so much for watching this video. Keep liking and sharing this video with your friends. ये chapter 11th of NCERT, chapter 16 of NCERT book class 11th का मैंने आपको यहाँ पर पढ़ाया है, नोट्स मैंने अवेलेबल कराए हैं। Thank you so much for watching the video guys. आपको समझ में आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और लाइक करके मेरा हौसला बढ़ाएं ताकि मुझे पता चले कि आपको वीडियो समझ में आ रहा है और अच्छा लग रहा है। अपनी जो भी प्रतिक्रिया रहती हैं आप कमेंट सेक्शन में मेंशन ज़रूर करें। Thank you so much for watching guys. Unnati in zoology channel पर आपका हमेशा यूं ही स्वागत है। Thank you.